जिनाजीन ब्रेक यपट आपको दिबारत से वुषामदीद केहते हैं एक और मुहले में हम माजूद हैं और यहां पे भी कुड़े की सुरत इहाल को जिस तरह से है कि हम जहां जा रहे हैं वहां पे गाड़ी आ रहे हैं यह आज मैजिक हो रहा है जादू सा हो रहा है मेरे प् करेंगे लेकिन जैडो साब ने हमें यहां पर जॉइन किया है आसामिकूं सर वाले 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 और शहर के शहरी जो है वो सरापा हितजाज रहते हैं पुड़ा वक्त पे नहीं उठता है अब यह रिपोर्टिंग हम भी करते हैं यह नहीं है कि हम सिर्फ उन्हीं की बात पर करके यकीन कर रहे हैं जो हम अपने रोजमरा की जिन्दगी में देखते हैं वही हम रिपोर्ट भी कर रहे हैं तो यह कूड़े का मकसद उठाना यह इतना मुश्किल क्यों है जब आपने बैनोलग कौामी कंपनियां भी हाईर कर रखी हैं फिर भी कूड़ा उठनी रहा यह मसला क्यों हल नहीं होता यह मैडम कूड़ा तो आप देख रही है कि गाड़ी लगी हुई है और फुरा उठा रही हैं यह तो अभी आई आई है नहीं सुपा भी यह जहां जहां अभी मेरा प्रिग्राम के लिए हम रिकॉर्ट कर रहे हैं महां-वहां गाड़ी आ रही हैं यह आपके आने से पहले यह गाड़ी भार भी चुकी है इतनी जल्दी आप यह कह रहे हैं कि आपकी गाड़ियां जो है बहुत एफिशन्ट हैं वह जहां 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 कुड़ा हो बहां पहुंच जाती हैं यहां कि महुलेदार जो हैं और तेंसे हम बात कर लेते हैं अच्छा काफी दीन हो गया थे पर बद्बू एनी फैलर दी ऐसरा कारके नंग ने बच्चेयां जिंदगी ने कोई मिमान आंदा जिंदगी तनिना एगी कोई मिमान आंदा हो केंदा उसमा लेचे ना जाओ गांदेना पर नालियां और पैसे लाया के गंद कार दे गटर कार दे हसी केनिक पर शान हाद तो ज्यादा जैडव साप कहते हैं गाड़ी रोज आती है कोई अठाने के लिए चारी तो आती है खर यह मुझ गलत कह रहे हैं यहां पर जब मुस्लिम लीग का था ना जब असी मलक यह सारे रोज आना ज़ारू देते थे रोज आना सफाई होती थी कु पत्यों का रिष्टे लेने आते हैं अगले कहते हैं आपके तो यहां गंद नाले पे आगे आते ही नहीं है यह उठाना चाहिए कुड़ा गंद बचे चोटे-चोटे बीमारी पहलती है आगे जाके देखे सारे गटर बरे में गटरों में बचे गिरते हैं और सारी सड़क गं हैं फिर राजी हो के आलिए हम स्विनल ओफिस से आफ विससे हम जवाब कर लेते हैं सर यह मेरा मसला नहीं है यह तमाम का मसला है कैसे इसको जवाब देंगे ज़र सामनी आएगा क्यामरा को मैडम इस तरह है कि गटरों का बतार ही है गटर तो वाशा के बाद से हमारे बास तो नहीं है पूरे की बात करें लिके यह नीचे सीनडी वेस्ट पड़ा हुआ है उपर कितना अब कितना बहुत बढ़ा मलता है कितना बढ़ा बढ़ा है आप देखें इतकरीबाद एक गाड़ी डेड़ गाड़ी रोज निकलती है तो तरह कुछ होएगा और दुनों कुड़ा जड़ा सारा नाले ची जानदा है चले जी इम्रान मलिक साथ यहां पे रहा लड़ाई है नूली पाकिस्तान तहरी के इंसाथ यह कब तक हम पाकिस्तानी बनेंगे असल में मदिहा देखे हर बंदा अगर खुद बहुत जुम्मेदारी पूरी करनी शुर करता है और उनका पूरा हक है मकसद यह है कि यहां पे कुड़ा है जोनल ओफिसर कह रहा है कि जी सुबह गाड़ी आती है अब भी जो गाड़ी आई है यह एक सिर्फ और सिर्फ ड्रम हमें देखकर आई गई है यह इस वक्त मैं मान नहीं सकता क्योंकि जहां पर भी चले जा लेना चाह रहे है या उनसे काम क्यों नहीं लेना चाह रहे है क्या वो उनके हाथ क्या ज्यादा लंबे है क्या जर्रلم मेंजर अप्रेशन असरी अफिक पार शाब है जब तक बोर्ड कम yellएं थब जो गई हैं और ये जो बंद कमरा मीटिंग्स हैं, मीटिंग मीटिंग्स जिनके बनते नहीं हैं और अब भी तक उन्होंने 56 से 60 से जाइद जो हैं वो इजलास की हैं और वहाँ पर कोई उसके मीटिंग मीटिंग्स नहीं बने कि लुक बिजी डू नाथिंग हाँ लुक बिजी और जितना मर्जी यह वर्क हाट कर ले मकर प्रोग्रस नहीं नजर आएगी क्यों वाला क्योंकि उनको पूछने वाला कोई नहीं को बाता है कि हमने किसको मिनाना है सवाल मेरा ये था कि अब्दुलालीम खान इस मौमले में कर क्या सकते हैं करने की कोशिश तो कर रहे हैं लोग बिजी डू ना थी कर क्या सकते हैं मैं जहां तक अभी तक देख पा रहा हूँ चार माँ हो गए हैं ठीक है चार माँ में अभी तक गौवर्मेंट ने ये फैसला नहीं किया क्या हमने कंपनी का बौर्ड बनाना है कैप्टन रटाइड अनवारुलहक डिप्टी कमिशनल लाहॉड ने आज से तकरीबन दो माँ पहले 16 अक्तूबर को बौर्ड बनाया 13 बंदों का और उस से तकरीबन 3 दिन बाद वो बौर्ड तहलील कर दिया गया अच्छा तहलील होने के फोरी बाद 7 दिन बाद उनको ये सजा मिली या पता नी जिजा मिली कि उनको 29 नुवंबर को अक्तूबर को यहां से उनको जानने के लिए कह दिया गया यहां वो खुद से चले गए मगर मकसद यह कहने का है कि वो बौर्ड जो है वो हमें यू लगा कि क्या उन्होंने बौर्ड बनाने के गल्ती की उसमें नस्क के लोग थे उसमें बड़ी-बड़ी यूनिविशिस के लोग थे उन्होंने ऐसे लोग वीचमेंट आने तो लाहोर को था अगर डी-सी बनाएं कोई बोर्ड बनाएं या पर अबदुल अलिम खान सब बोर्ड बनाएं तो शेहरे लाहर को इसका फाइदा हिंगाई का आगे जो है, वो ह्नक्त की जो है, वो हtheyक में तो, वो पहुंदाब की अहिए, वो प्निजाब में, करने कंपएंध्द हो यह कहा उन्ल भागाउश जो है, वो बिलकुल ख्राब हुई ही हुई है। या फरक यूम्बार साब हो या मली सुहेल हो वो क्या चार बंदे कर लेंगे अच्छा है मुझे खावर साब ये बताएगा कि अलबिरागोस पाक को जुर्माना करना इससे कितना फाइदा हासिर हो सकता है देखें अगर तो कंट्रेक्ट के मताबक जुर्माना हम उन्हें तीन फीसे से ज्यादा नहीं कर सकते जब उन्हें आप एक कंपनी को पता हो कि मुझे एक मुझे एक मक्सूस सता से ज्यादा जुर्माना नहीं होना तो उससे हम फिर उस तरह की कारकरदगी भी नहीं ले सकते हैं अब आप जितना कबल पहले कभी उनको जुर्माने किये गए जुर्माने उन्हें होते रहे हैं मैक्सिमम हम 3% कर सकते हैं अगर उनकी सफिशेंट कारकरदगी नहीं है तो वो ही कमपनियां क्यों चूज की जाती हैं हमेशा ये कमपनियां आज से 7 साल पहले चूज की गई थी इनको 2012 में अपना अपरेशन शुरू किये थे और अब तो ये टुवर्ड एंड है इनके केस नेप में चल रहे हैं नेप में केस चलने की वज़ा से तमाम अफसरान तो सुबा से लेकर शाम पांच में तक वहां पे बैठे रहते हैं आपकी कमपनी क्या आप कहीं पे भी कोई काम कर रहे हो आपके बंदे जाकर रुजाना जाकर बता रहे हो नैब में जाकर तो जिन्हें अफसरान ने फैसले करने हैं वो अफसरान तो नहबे बैठे हुए है अच्छा ये चार बंदे ऑपरेशनल के परक्यूर्मेंट के फिनांस के या ये कम्यूनिकेशन हेड ये क्या करेंगे कमपनी का पूरा शहर लहौर दो सो चोहतर यूनिन कॉंसल और इसके सासाथ दो सो चोहतर के सासाथ च्छती सो बलद्यातीन माइंदों का और इतने वोटर्स आपका पूरे महले, गली, कुचे, शेहराएं ये तमाम तर गंदिकी के डेर क्यों नजर आ रहेंगे हैं ये पसे मनजर इसका यह है कि पीछे से मौमलत सारे खराब हैं आपका बोर्ड नहीं बनावा बोर्ड में जो स्यासी द बलाते हैं और इस वकत आज भी बलके परसों इनके तक्रीमा आठ अपसरान गिये हुए थे नैप में, आठ के आठ अपसरान के बहुत आजकल तेजी से काम कर रही है, नाजिन मुतहरिक हैं और हम अभी LWMC की कार्दगिर्दिकी पर बात कर रहे हैं, यह आप देख सकते है कि यह नाला है और आगे जाके इसको कुड़े का कवर लग चुका है, और कुड़ा कप से साफ नहीं हुआ, यह मुझे इस बात का इल्म नहीं है, लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि जो वासा की कार्दगी है, उसके ओपर भी सवाल्या निशान है, आगे जाके मैं इसी सु मेरा यह है कि जो वासा है, वो कब कब यहाँ पर आपने देखा है कि काम करता है, वासा तो यकीन करें कि साल में यह दो मर्दबादी जब बरसाद होती है, उसके इलावा वासा हमें नजर नहीं आती, और वासा से हमें सबसे ज्यादा जितने भी मैक में है, उसमें वापता ह उसमें लैटेंवाले है, ये लडुबली मिमसी है, सबसे ज्यदा हमें चिकाया जो वासा से है, कि वासा हमारी कंपलेंगी रंड करती, सबसे ज्यदा प्राबलम है, अब यहां पे सिर्फ जैडो साब का यह द्रोके का गसूर नहीं है, उनसे हम रिक्वेस्ट करते हैं, वो हमारी बास सुनते हैं, लेकि उसमें यह है कि वो कहते हैं, जी कि गाड़ी खराब है, गाड़ी नहीं मिल रही, अब इनको गाड़ी मिलेगी तो वाँएंगे ना, यहां पे सिर्फ जैड़ी आउट इटिट है मेडम, हर दूसरे दिन खराब होती है, लेकि तो आप सामने अफिसर खड़ें, केस चल रहे हैं, अलबराक औस पार्क तमाम तर जो कमपनी के पैसे हैं, नेब में यह फाइलिंग चली गी है, अब अलबराक औस पार्क का जो कंट्रेक्ट है, वो 19 मार्च को हतम हो रहा है, और 19 मार्च के बाद जो है, उसके बाद जो सूर्थ आल है, वो एक साल तक जो है, वो सूर्थ आल इसी तरह चलेगी, मगर यह सूर्थ आली है, कि अगर यह कहते हैं, कि बंदे आ जाते हैं, मश ही बताएंगे कि जिस तरह से काम होना चाहिए तचमीर साथ सही सही बताईएगा वैसा काम क्या हो रहा है इस वकत अलबराक और उस बाग जो है जो गाड़िया वरक्शाप में ठीक होने के लिए ने जलदी सब्सक्वर्ण का माया ना कुछे जीओं की बहूत को गड़ीयों की ब선 प्रावला में हमारे बाहिएं हमारी बात सुनते हैं यह नहीं हमें इस चिक्वा भी होता है जब कभी ऐसा होता है कि हमारी बाक नीचोंगे यह सपाई नहीं होती नाजरीन मुझे ये समझ नहीं आती है कि एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है और पाकिस्तान का दूसा सबसे बड़ा शहर है जहां कि आबादी चूस करती है कि मुल्क का सदर कौन होगा प्राइम मिनिस्टर कौन होगा वजीर आला कौन होगा कहा ये जाता है कि जिसको पंजाब ने मुंतकिब कर लिया हुविफाक में अपनी सियासत और अपनी धाक बिठाने में काम्याब हो जाएगा तो वो शहर सफाई से महरूम रहता है ये बात समझ नहीं आती और फिर वो शहर जहां पर ऐसी कंपनियां जो के सालाना अर्बो रुपे में जिनको हायर किया जाता है वो कंपनियां अर्बो रुपे लेकर भी इस शहर के सफाई करने में नाकाम रहती हैं ये सवालात इनका सलसला हम शुरू रखेंगे जारी रखेंगे प्रिग्राम में चोटी सी ब्रेक अब वक्त हुआ है ब्रेक के बार दुबारा से आपको जुआइन करेंगे कही मत जाए हमारे साथ रहिए